Good morning dear parents and students, how are you this morning? I am Anjali Mishra from Little Steps Play School, Anupur and welcome to you too. तो बच्चों, आज हम कौन सा सब्जेक्ट पढ़ेंगे? Maths. Maths में क्या पढ़ेंगे? Write number 1 to 10. Open your copy, page number 26. देखिए, इसमें दिया हुआ है 10s and 1s. मैंने board पे भी लिखा हुआ है 10s and 1s. 10s means क्या होता है? बताईए, जैसे हम लोगों ने लिखा है 1. ओके? लिखा हुआ है, फिर लिखें हम 2. फिर 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and last 10. ओके? जो हमारी one digit होती है, उसको हम क्या बोलेंगे? 10s, ओके? जैसे हम लोगों ने one लिखा हुआ है, तो हम किस में लिखेंगे? 10s में लिखेंगे one, ओके? and two किस में लिखेंगे? 10s में, क्योंकि only वो one digit है. तो बच्चों, हम two को किस में लिखेंगे? 10s में, ओके? क्योंकि only वी one digit है, इसलिए हम किस में लिखेंगे? 10s में. next, three को भी हम 10s में लिखेंगे, क्योंकि वो single digit है. four को भी 10s में, five, six, seven, eight, nine. अब देखिए, जैसे last में हमारे पास दिया हुआ है 10. 10 में तो two digit होती है, first कौन सी? one, and second कौन सी होती है? zero, okay? तो जो हमारा one है, देखें, ये 10 होगा, ठीक? तो ये जो हमारा one है, वो क्या कहलाएगा? 10s, और जो zero है, वो क्या कहलाएगा? ones, okay? तो हम क्या करेंगे? one को लिखेंगे 10s में, and zero को लिखेंगे ones में, okay? समझना आया बच्चों, ऐसे हमको क्या करना है? number लिखना है, ones and 10s में, okay? today class is over, and your homework case page number 26, okay? only 26, goodbye class!